Study I Q I A S, अब तैयारी हुई affordable।
Hello everyone, a very good afternoon to all of you. मेरा नाम है चंदन शर्मा और studyiq के यूट्यूब चैनल पे मैं आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। ये एक स्ट्रैटेजी सेशन है दोस्तों, जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि upsc की प्रिपरेशन स्टार्ट करने से पहले कुछ चीज़ों को ध्यान में आपको रखना चाहिए और इन चीज़ों को कैसे हैंडल किया जा सकता है। I will discuss that as well. तो सबसे पहली चीज़ जो इंपॉर्टेंट है वो है judicious and optimum use of your finances. अब फाइनेंसेस देखो, किसी भी चीज़ में खर्च होते हैं, ठीक है। लक्ष्मी जो है वो हर किसी कार्य को सिद्ध करने में उनका प्रयोग होता है, उनका कृपा, उनकी दया बनी रहनी चाहिए, तभी हमारे कार्य सफल होते हैं। तो upsc के प्रिपरेशन में देखो दो तरीके से आपके फाइनेंसेस लगते हैं। Number one, opportunity cost. अगर देखो आप upsc प्रिपरेशन ना कर रहे होते तो कोई ना कोई जॉब करते, उस जॉब के जरिए आपको कुछ ना कुछ आमदनी मिलती, लेकिन क्योंकि आप upsc प्रिपरेशन कर रहे हो तो उस केस में ये अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आप गिव अप कर रहे हैं, ठीक है। तो जो पैसा आ सकता था वो नहीं आएगा, इसको अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कहते हैं। So one is that. दूसरी चीज़, आप मान लीजिए फ्री में भी अगर पढ़ते हैं, let's say आपने ऑनलाइन रिसोर्सेज को यूज़ किया, जो फ्रीली अवेलेबल कंटेंट है इंटरनेट के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, आप उसको भी फॉलो कर रहे हैं, तब भी आपके रिसोर्सेज लगते हैं। ये इंटरनेट का बिल भी तो आएगा, राइट। आपको उन कंटेंट को एक्सेस करने के लिए कोई मोबाइल, कोई टैबलेट, कोई डेस्कटॉप, ये सब भी यूज़ करना पड़ेगा। कुछ प्रिंट आउट्स निकालने के लिए आपको ज़ीरोक्स मशीन पर भी जाना पड़ेगा, ठीक है, ज़ीरोक्स वाले भैया की दुकान पर जाना पड़ेगा, राइट। और आजकल प्रिंटिंग की क्या कॉस्ट हो रखी है ये मुझसे ज़्यादा आप लोग जानते हैं, राइट। तो इन सारी चीज़ों को हमें ध्यान रखना चाहिए कि बहुत ज़्यादा अननेसेसरीली हम चीज़ों के ऊपर स्पेंड ना कर देंगे। पता लगे कि मेरी प्रिपरेशन तो let's say history की अगर बात करें, since I am a faculty of history at Study I Q, तो हिस्ट्री की अगर हम बात करें तो ये तो मेरी बिपिन चंद्र पढ़ के भी हो जानी थी प्रिपेयर मॉडर्न हिस्ट्री, मैं ऐसे ही पांच किताबें उठा लाया, ठीक है। ये फजूल खर्ची से हमने बचना है। फिर करंट अफेयर्स, करंट अफेयर्स का भी मैं आपको पता है कि इंडियन एक्सप्रेस की क्लासेस लेता हूँ morning ten fifteen on Study I Q's YouTube channel, right. तो वहाँ पर देखो क्या है कि एक कोई न्यूज़पेपर और एक कोई भी करंट अफेयर की मैगजीन, सभी मैगजीन उन्नीस बीस का ही फर्क होता है। तो जिस मैगजीन के साथ आप बेटर रिलेट कर पाते हैं, चाहे वो studyiq की मैगजीन हो जो हम पी टू आई बैच में देते हैं, या फिर मार्केट में कोई भी मैगजीन हो, तो उसमें अगर आपको ये मैगजीन मिलती है और करंट अफेयर का न्यूज़पेपर आप रेगुलर बेसिस पे पढ़ रहे हैं, काफ़ी है। पर आप लोग क्या करते हैं, कई बार बहुत से बच्चे तैयारी स्टार्ट करने से पहले वो लेट से किसी इंस्टीट्यूट ए की मैगजीन पकड़ेंगे, सीनियर ने कुछ कह दिया, दूसरे के भी ले आए, तीसरे ने कुछ और कह दिया, चौथे ने कुछ और कह दिया, और क्लास में जो फैकल्टी पढ़ा रहे हैं उन्होंने कुछ और सजेस्ट कर दिया, बच्चा कंफ्यूज हो गया। फिर न्यूज़पेपर इंडियन एक्सप्रेस पढ़ें कि हिंदू पढ़ें, लाइव पढ़ें कि बिजनेस लाइन पढ़ें।
ये क्या बात बनी? एक न्यूज़पेपर पढ़ो, हिंदू या इंडियन एक्सप्रेस। अगर हिंदू पढ़ रहे हो, काफ़ी देर से पढ़ रहे हो, समझ आ रहा है, गो विद that. अगर बिल्कुल अभी तैयारी स्टार्ट की है, न्यूज़पेपर पढ़ना स्टार्ट किया है, then go with Indian Express, क्योंकि इंडियन एक्सप्रेस की लैंग्वेज जो है रिलेटिवली सिंप्लीफाइड होती है, इसके आर्टिकल्स को भी काफ़ी अच्छे से सिंप्लीफाई किया जाता है, तो मुद्दे को समझने में आसानी होगी, ठीक है। और बाकी ऐसा नहीं है कि upsc का एग्जामिनर the Hindu खोल के बैठा है और वहां पर एक एक लाइन पढ़ रहा है, अच्छा यहाँ से मैं क्वेश्चन बनाऊंगा जो सिर्फ द हिंदू पढ़ने वाला बच्चा ही सॉल्व कर पाए, ऐसा नहीं है। There are ample number of toppers जिन्होंने द हिंदू को टच भी नहीं किया, उनका भी पेपर क्लियर हुआ है। There are ample number of toppers जिन्होंने न्यूज़पेपर ही टच नहीं किया, <laughs> उनका भी पेपर क्लियर हुआ है। क्यों? क्योंकि उनको समझ आ गई कि करंट अफेयर्स को अप्रोच कैसे करना होता है, ठीक है। तो न्यूज़पेपर पढ़ो, ऐसा नहीं है कि न्यूज़पेपर पढ़ना ही छोड़ दो, बट यस स्मार्ट वर्क कुछ लोग करते हैं, उसमें न्यूज़पेपर में मान लो बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है तो वो मंथली कंपाइलेशन पर रिलाई कर लेते हैं। बट थिंग is कि रैशनलाइज करके रखो, एक कोई फॉलो करनी है, ठीक है, सारी चीज़ें करने की जरूरत नहीं है। तो फाइनेंसेस इस लिहाज से अपने ये संभाल के रहना है, ये नहीं कि आप बुक्स में टेस्ट सीरीज दस दस लेके बैठ गए हो, संतुष्टि नहीं मिल रही। भाई संतुष्टि नहीं मिल रही, नंबर आपके नहीं आ रहे इसलिए नहीं मिल रही, ठीक है। तो दस टेस्ट देने से नंबर नहीं बढ़ जाएंगे, ठीक है। ये नहीं कि आपके एक टेस्ट में दस नंबर आए, दूसरे में दस आए तो दस और दस जुड़ के बीस बन जाएंगे। No, it's not going to happen like that. तो आपको टेस्ट सीरीज लेनी है, थोड़ा रिसर्च करके लो, अच्छी टेस्ट सीरीज लो, उसमें भी उसका एनालिसिस के ऊपर ज़्यादा ध्यान दो। तो हो सकता है टेस्ट सीरीज के दौरान आपके मार्क्स कम रहें, लेकिन एक्चुअल पेपर में मार्क्स काफ़ी अच्छे आएंगे, provided you learn from your mistakes. बच्चे यही गलती करते हैं, they do not analyse their test, right. खर्च करके, बस पैसे खर्च करके मिल गई कि हाँ हमने पैसा खर्च किया है, टेस्ट सीरीज आ गई, अब सही होगा सब। नहीं, ये कोई गारंटी नहीं है भाई, जब तक अच्छे से यूज़ नहीं करोगे तब तक फ़ायदा नहीं होगा। ये थ्री टैग रूल एक मैंने समझा रखा है, search three tag rule Chandan Sharma, YouTube पर सर्च करना three tag rule Chandan Sharma study I Q, तो आपको मेरी वो वीडियो भी मिल जाएगी, ठीक है। तो उसमें कैसे टेस्ट सीरीज का बेस्ट यूज़ करना है वो आपको मैंने बता रखा है वहाँ पे। इसी के साथ साथ देखो, क्वालिटी फाइनेंसेस का तो ध्यान रखना ही है। दूसरी चीज़ क्या है कि फाइनेंसेस के से ना कई बार क्या होता है कि बच्चे इसको कुछ ज़्यादा ही ध्यान रखना शुरू हो जाते हैं, जिससे क्वालिटी ऑफ प्रिपरेशन कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है। What they will end up doing is they will start going for cheaper resources, ठीक है। एक होता है चीप, एक होता है अफोर्डेबल, राइट। अफोर्डेबल में ठीक है, एक डिसेंट लेवल ऑफ प्राइस है, उसमें क्वालिटी अच्छी मिल रही है, गो फॉर that. लेकिन अगर प्राइस एक्सेसिवली डाउन किया हुआ है तो फिर क्वालिटी भी ऐसे, there are ample examples in the market जहाँ पर प्राइस बहुत ज़्यादा कम किया जाता है लेकिन क्वालिटी भी उसी हिसाब से फिर होती है, right. So do not compromise with the quality of your preparation. अगर अपने से सेल्फ स्टडी से कर रहे हो, ठीक है, you are trying to rationalise your resources, you feel कि नहीं कोचिंग का जो पैसा है बहुत ज़्यादा होता है, दिल्ली में आकर पंद्रह हज़ार रुपये तो सिर्फ एक रूम का रेंट होता है, खाना पीना जोड़ दो तो पाँच छः हज़ार और उसमें ऐड कर दो, ट्वेंटी थाउजेंड तो सिर्फ ज़िंदा रहने के लिए आप दे रहे हो यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद कोचिंग ऐड करोगे तो उसमें भी सत्तर अस्सी हज़ार से कम नहीं लेता कोई भी, right. So in that case it is quite an expensive प्रोग्राम। तो इसलिए अगर उससे बचना चाहते हो तो ठीक है, आपने डिसाइड किया कि जहां पर भी आप बैठे हो आप अपने ऑनलाइन रिसोर्सेज को यूज़ करके अपनी प्रिपरेशन करोगे। लेकिन वहां पर अगर आपको टाइम टू टाइम डाउट आ रहा है, ये समझ ही नहीं लग रहा कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना, जो इतने सारे कंपोनेंट्स हैं जनरल स्टडीज़ के अंदर, history, world history, post independence, polity, governance, international relations, security, कितना कुछ है, उसमें आप गलत कंपोनेंट के ऊपर बहुत ज़्यादा टाइम दे रहे हो कि मान लो इंटरनल सिक्योरिटी के ऊपर आप तीन महीने लगाते जा रहे हो, ठीक है, तो ये गलत है, ये क्वालिटी ऑफ प्रिपरेशन को कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ करता है। ऐसे में try to find a good mentor, ठीक है, ये आपका कोई भी फ्रेंड हो सकता है जिसने इस इस पेपर को अच्छे से प्रिपेयर किया, he was a serious candidate, या आपका कोई रिलेटिव हो सकता है जो शायद सर्विसेज में भी हो या सीरियसली प्रिपेयर किया हो, राइट, या फिर कोई कोचिंग हो सकती है लेकिन जो अफोर्डेबल हो, ठीक है। तो मेंटोर की ज़रूरत पड़ेगी जिससे कि आप अपनी क्वालिटी ऑफ प्रिपरेशन मेंटेन कर रखें। और इसी क्वालिटी ऑफ प्रिपरेशन में जो सबसे इंपॉर्टेंट रिसोर्स होता है वो रिसोर्स होता है time. You should know that when you have to spend time on what component, ठीक है। अब ऐसा है कि जैसे पोस्ट इंडिपेंडेंस और वर्ल्ड हिस्ट्री, इसमें मैंने कई बार देखा है कि बच्चे पी एच डी करनी शुरू कर देते हैं। They go so deep into world history as if they have to give some European exam, कि वर्ल्ड हिस्ट्री के नाम पर वो यूरोप की हिस्ट्री पूरी पढ़ रहे हैं, पता नहीं कहाँ से एंशिएंट इनका माया, ये सिविलाइजेशन वो सिविलाइजेशन, वहाँ तक तो सिलेबस में भी नहीं लिखा हुआ, क्वेश्चन तो कहाँ ही आएगा। दूसरा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख लो, वर्ल्ड हिस्ट्री पोस्ट इंडिपेंडेंस कितने क्वेश्चंस पूछता है, पूछता है, लेकिन कई बार क्या ऑल्टरनेट ईयर्स में पूछे जाते हैं, दो साल में एक बार आ रहा है। तो क्या इसमें आप इसको उतना ही तवज्जो दोगे जितना आपको कल्चर और मॉडर्न इंडिया को देना चाहिए या पॉलिटी को देना चाहिए? No, modern India, culture, polity, they demand more time. तो ये टाइम की रैशनलाइजेशन की समझ होनी चाहिए, तभी आप अपने रिसोर्सेज रिसोर्सेज में जो सबसे इंपॉर्टेंट रिसोर्स है वो आपका टाइम है। टाइम सबसे क्रूशल रिसोर्स है, ये टाइम ही है जिसकी वजह से वो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट गई है, क्योंकि आपको अपनी तैयारी में टाइम देना है। इसलिए जो नौकरी कर सकते थे वो नहीं कर रहे, वो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट गई। नौकरी के साथ प्रिपेयर कर रहे हो, ठीक है, तो भी एक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, वहां पर थोड़ा सुख चैन गंवाना पड़ता है, ठीक है। तो इस लिहाज से आपको इन तीन चीज़ों का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। और इसमें how can studyiq help you, let me tell you about that. देखो यार, ऐसा है कि प्रिपरेशन के टाइम पर आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। सबसे पहले तो तीन स्टेजेस हैं एग्जाम की। एग्जाम, ये एक एग्जाम समझने की गलती मत करना। बहुत से लोग, बहुत से कोचिंग सेंटर्स आपको बोलेंगे इंटीग्रेटेड प्रिपरेशन होती है, ठीक है, होती होगी भाई इंटीग्रेटेड प्रिपरेशन, लेकिन समझो, उस बात को तोड़ कर समझो। देखो यार, ऐसा है कि इस पेपर के प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू फेज होता है, ठीक है। अब प्रीलिम्स से तीन चार महीने पहले, मेंस से दो से तीन महीने पहले और इंटरव्यू से अप्रॉक्सीमेटली एक से दो महीना पहले आपको डेडिकेटेड प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, तभी ये स्टेजेस पार होंगी। हाउएवर, प्री से पहले जब आप अपनी तैयारी बिल्कुल स्टार्ट कर रहे हो, यहां पर आप इंटीग्रेटेड प्रिपरेशन करोगे।
ठीक है, इधर ऐसा नहीं होगा कि रिवोल्ट ऑफ एटीन फिफ्टी सेवन सिर्फ प्री पॉइंट ऑफ व्यू से आपने पढ़ लिया, उसके बाद mains of mains point of view से कर रहे हो। ऐसा कोई कर भी कैसे सकता है? Fail to understand. Revolt of eighteen fifty seven pre के पॉइंट ऑफ व्यू से का मतलब है सिर्फ पॉइंटर्स पढ़ रहे हो, वो पॉइंटर्स कहाँ समझ लगेंगे जब तक पूरी कहानी ही नहीं पता होगी। और पूरी कहानी समझ के पढ़ रहे हो तो इसका मतलब इंटीग्रेटेड पढ़ रहे हो, क्योंकि मेंस के भी पॉइंट्स आपको मिल जाएंगे। So before prelims, quite before prelims, लगभग सात से दस महीने की पढ़ाई जो है आपकी ये इंटीग्रेटेड रहेगी। उसके बाद तीन से चार महीने प्रीलिम्स से पहले आपको बिल्कुल मेंस वाले कंपोनेंट्स होते हैं ना, जैसे world history, ethics, answer writing, ये चीज़ें छोड़ देनी चाहिए, पॉज कर देनी चाहिए and focus entirely on prelims. Prelims की तैयारी के टाइम पर दिमाग में एक और एक चीज़ होनी चाहिए, that is I should be able to solve M C Qs. यहाँ पर पोथे पढ़ने से पेपर नहीं क्लियर होगा कि दस किताबें पढ़ ली, राइट। बड़े तैश में आके कई सिलेक्टेड ऑफिसर्स भी होता है कि दिमाग खराब हो जाता है एंड they से कि मेरे को किताब बताओ, पेपर बताओ और कोना बताओ, और फिर अगर मैं पढ़ लूँ तो मेरे से मेरे से आगे कोई निकल जाए, मेरा नाम बदल देना। यार इन चक्करों में मत पड़ना। The practical thing to do is, ठीक है, प्रैक्टिकल थिंग ये है कि upsc में ना कोई आइंस्टाइन वगैरह नहीं चाहिए, एक आम आदमी उनको चाहिए जो काफ़ी ज़्यादा जागरूक हो, ठीक है। तो आपने सात से दस महीने में अपनी इंटीग्रेटेड प्रिपरेशन की और प्रीलिम से पहले आपने उस इंटीग्रेटेड प्रिपरेशन को पॉलिश किया जो हेल्प करे आपके एमसीक्यूज को सॉल्व करने में। सो, आपने बुक्स पढ़ ली, यहाँ पर आपको उन बुक्स को ब्रश अप करना है, कोई न्यू बुक नहीं पढ़नी, वही बुक को रिवाइज करना है which helps you to solve the M C Qs, ठीक है। क्योंकि पेपर में कोई नहीं पूछेगा कितने घंटे पढ़ते थे, किस कोने में बैठ के पढ़े भैया आप, कौन सी बुक रेफर की थी। You will be judged on your capacity to solve the questions. Pre में एमसीक्यूज है तो एमसीक्यूज पे फोकस करेंगे। प्री के बाद बहुत कैंडिडेट्स, इवन मैं अपनी भी बात करूं तो दो हज़ार बीस के अपने प्री जब क्लियर कर लिया था तो उसके बाद मैं खुद एक हैंगओवर में चल चल रहा था कि मेंस की तैयारी आ जाती है, पहले तो यकीन ही नहीं होता कि ओ भाई प्री क्लियर हो गया अपना, कि छः लाख बच्चे बैठे थे, हम उस टू परसेंट कैटेगरी में आ गए जी, ठीक है। तो पहले तो यही यकीन नहीं होता, तो वो संभलना पड़ता है, राइट। दूसरी चीज़ क्या है, दूसरी चीज़ you have to understand कि प्री के बाद you have to, pre के टाइम पर बहुत कुछ पढ़ लिया है, अब ये जो पढ़ा हुआ है ना इसको एमसीक्यू के लिए नहीं, इसको मेंस का आंसर के लिए अब यूज करना है, डेढ़ सौ से ढाई सौ शब्दों में लिखने वाले, ठीक है। तो उसमें अलग अप्रोच रहेगी। तो mains is equal to answer writing, answer writing is equal to mains, यहां पर इस चीज पर आप फोकस करोगे, ठीक है। तो दो तीन महीने रिगरसली मेंस के ऊपर फोकस करना है। पढ़ाई जो करनी थी वो कर चुके हो आप, अब उसी पढ़े हुए को रिवाइज करोगे और यूटिलाइज करोगे अपनी आंसर सॉल्विंग कैपेबिलिटी को इंप्रूव करने के लिए। एंड लास्टली इंटरव्यू की प्रिपरेशन होती है, जहां पर देखो जो बच्चा इतना वेल रेड हो, जिसने प्री निकाला हो, जिसने मेंस निकाला हो, क्या उसकी पर्सनैलिटी में बहुत कोई मेजर फ्लॉ होगा? ऐसा होता नहीं है यूजुअली। बस होता ही है कि आपको एक बार खुद को सेल्फ इंट्रोस्पेक्ट करना है, अपने स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स वीक पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए एडमिनिस्ट्रेशन क्या होती है, why you want to become an I A S officer और एन I P S और एन I F S. कुछ लोग I R S भी फर्स्ट प्रेफरेंस रखते हैं, क्यों बनना चाहते हो, क्यों सिस्टम में आना चाहते हो, इन चीज़ों को लेकर क्लैरिटी होनी चाहिए, खुद को लेकर क्लैरिटी होनी चाहिए। एंड कुछ मॉक्स आप दो तो वहां पर इंटरव्यू भी क्लियर हो जाती है। This is how you have to manage your preparation all stages. तो पेपर की तीन स्टेजेस हैं, लेकिन आपकी प्रिपरेशन की चार होंगी। प्री से पहले इंटीग्रेटेड, राइट, प्री से वे पहले, ठीक है, स्टार्टिंग के टाइम पर इंटीग्रेटेड, प्री से इमीडिएटली पहले तीन चार महीने पहले प्रीलिम्स ओरिएंटेड एम सी क्यू वाली, मेन से पहले आंसर राइटिंग वाली, इंटरव्यू से पहले पर्सनालिटी को पॉलिश करना है। तो चार स्टेजेस ये आपकी होगी। अब देखो इन चार स्टेजेस में throughout you will need a mentor. Mentor वो व्यक्ति है जो आपको टाइम टू टाइम गाइडेंस देता रहे कि कहां पर आप गलती कर रहे हो, कि आपकी पोटेंशियल शायद आपको खुद को ना पता हो। बहुत से बच्चे होते हैं, इवन मैं अपनी बात भी करूं तो एग्जाम की तैयारी स्टार्ट करने से पहले मुझे नहीं पता था कि मैं इतने सारे अटेम्प्ट्स झेल लूंगा, प्री क्लियर कर लूंगा, राइट। तो ये नहीं पता होता, लेकिन during the process because I had good teachers to help me, to support me, so they were my mentors and they help me to crack the exam prelims, ठीक है। मेंस में यस उनकी गाइडेंस ने अच्छा खासा साथ दिया, जिससे जी एस में काफ़ी अच्छा स्कोर आ गया। ऑप्शनल में यस मैंने खुद से पढ़ने की कोशिश की, हाथ पैर मारने की कोशिश की, वहाँ पर गाइडेंस की भी कमी थी, जिसकी वजह से ऑप्शनल के स्कोर की वजह से ultimately I could not crack it. तो मेरी वाली गलती आप मत करना, ठीक है। पहली चीज़ अपना, एक और चीज़ बता दूं, अपने ऑप्शनल को भी सॉर्टेड रखो, राइट। कौन सा ऑप्शनल होना चाहिए ये मैं नहीं बताऊंगा, ये आप बताओगे कि कौन सा ऑप्शन लेना है। डिसाइड करने का क्या तरीका है, पहले देखो ग्रेजुएशन किस में है, चार साल जो सब्जेक्ट किया है, you know about that subject much more than any damn new subject जो आप अभी पकड़ोगे, ठीक है। तो अगर उससे रिलेटेड कोई भी ऑप्शनल है तो वो पकड़ लो। जैसे एक स्टूडेंट थी, उसने कहा कि माइक्रोबायोलॉजी उसने उसमें पी एच डी कर रखी है, ठीक है। तो I suggested हर कि वो साइंस से रिलेटेड ऑप्शन ले सकती है। For example biology, previous year question देखो, थोड़ा सॉल्व करने की कोशिश करो। यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स के साथ आप एसोसिएटेड हैं तो take those questions to your professors, उनसे पूछो कि इसका अच्छा आंसर आपको क्या लगता है, क्योंकि बायोलॉजी एक ऐसा ऑप्शन है जिसमें ईजिली कोचिंग नहीं मिलती, तो इसमें थोड़ा खुद हाथ पैर मारना पड़ता है, बट उतना नहीं मारना पड़ेगा जितना एक नए सब्जेक्ट को समझने में मारना पड़ सकता है, ठीक है। सिमिलरली एक बच्चा था जिसने हिस्ट्री में बैकग्राउंड है उसकी, ठीक है, तो वो हिस्ट्री लेगा ना ऑप्शनल, वो क्यों मैकेनिकल इंजीनियरिंग लेगा, और मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाला है उसके पास ऑप्शन है या तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग ले ले, लेकिन अगर वो थोड़ी कमजोर लगती है तो मैथमेटिक्स ले सकता है, ठीक है, फिजिक्स ले सकता है, वो सारी चीज़ें अप्लाई होती हैं, राइट। सो ग्रेजुएशन या जो आपने कर रखा है उसके साथ लिंक होना चाहिए। अगर मान लीजिए ग्रेजुएशन नहीं है ऑप्शनल की लिस्ट में, जैसे कंप्यूटर साइंस वालों के साथ होता है, या ग्रेजुएशन वाले सब्जेक्ट में आपका इंटरेस्ट ही नहीं था, ठीक है। तो उस केस में you can go with general optional. General optional कौन से होते हैं? Sociology, history, anthropology, public administration, P S I R and so on, ठीक है। इनमें से try to find out the question papers of past few years, उनके सॉल्व्ड पेपर्स देखना। जब क्वेश्चन होगा सोल्यूशंस भी वही होंगे, उनको पढ़ के देखो, उन्हें रीड करके आपको पता लग जाएगा कि आपकी इंक्लिनेशन किस सब्जेक्ट के साथ है। Once you decide the subject, ठीक है, और ये कंफ्यूज सर नहीं समझ नहीं आ रहा सर, ये नहीं वो नहीं, भाई आप फिर पता है क्या कर रहे हो, you are not being honest with yourself, you want me to say कि कौन सा ऑप्शन आपको लेना चाहिए, और उसके बाद कुछ गड़बड़ हुई सर आप ही ने तो कहा था। नहीं, अगर ये पेपर क्लियर करना है तो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको खुद लेनी पड़ेगी, ठीक है। You will have to take your own responsibility. तो इसमें I can only guide you that what are the benchmark parameters जिसके बेसिस पे आप चूज कर सकते हैं, तो ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बेसिस पे शॉर्टलिस्ट करो, उसके बाद देखो थोड़ा और रिसर्च कर लो, ठीक है। और ये मत सोचना कि ये ऑप्शनल लेने से कोई टॉपर बन गया, उस ऑप्शनल वाले को टॉपर बना देते हैं, ऐसा नहीं है। अगर ऐसा होता तो upsc बहुत ज़्यादा बायस्ड होती, upsc बायस्ड नहीं है। ऐसा नहीं है कि उनको सोशोलॉजी वाले बहुत अच्छे लगते हैं तो इसलिए कितने सारे टॉपर सोशोलॉजी से ही निकल रहे हैं कि सृष्टि देशमुख हैं एंड मैनी अदर्स, या एंथ्रोपोलॉजी से अभी कुछ नया प्यार इनका जाग गया जिससे वहाँ से भी टॉपर आ रहे हैं, ऐसा नहीं है। बच्चा इंटेलिजेंट है, बच्चे को इंटरेस्ट था उस सब्जेक्ट में, इंटरेस्ट था तो वो टाइम दे पाया, टाइम दे पाया तो वो इंप्रूव हो पाया, इंप्रूव हो पाया तो पेपर निकाल लिया उसने, ठीक है। ये क्राइटेरिया होगा। अदर देन that आपको कोई कुछ भी कहता है तो वो थोड़ा बच के रहना, तो गोली दे रहे हैं, ठीक है। इंटरेस्ट होना चाहिए, राइट। इंटरेस्ट आपकी ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट्स के साथ हो सकता है क्योंकि चार साल आपने वैसे भी पढ़ा है, अगर उसके साथ नहीं है तो वो सब्जेक्ट्स को देखो by reading, by going through going through certain reference material कि इंटरेस्ट किस में है। जैसे मैंने सोशोलॉजी जब लिया था तो उसके पीछे देखो मेरा क्या कारण था। I realised by the time I graduated from college, मुझे ऐसा फील हुआ कि यार मैं अपनी लाइफ में कर क्या रहा हूँ, कि मेरी जो चॉइसेस हैं ये तो मेरी है ही नहीं, ये तो समाज द्वारा थोपी गई है मेरे पे कि टेंथ में बहुत अच्छे मार्क्स थे तो चलो जी नॉन मेडिकल ले लो, why not commerce, नहीं कॉमर्स तो मीडियोकर लेते हैं, क्यों भाई, राइट। तो वहां पर आई रियलाइज कि ये तो सोसाइटी का कुछ बोल बच्चन हो गया। तो I was curious to understand how the society works और इंटरेस्टिंग लगता था मुझे, इसलिए उस तरफ चला गया। हाथ पैर भी मारे, इंटरेस्टिंग था इसलिए हाथ पैर मारे, कुछ ज़्यादा ही मार दिए शायद, राइट। और <laughs> अल्टीमेटली राइट उसमें कहीं ना कहीं लैक ऑफ गाइडेंस में कमी रह गई। अगर गाइडेंस अच्छी मिलती तो कुछ अच्छा हो सकता था। So a good teacher as well play a very important role in your final selection, ठीक है। अच्छा टीचर जो होता है ना वो इंटरेस्ट जनरेट भी कर देता है और आपकी जो इंटरेस्ट और एनर्जी है उसको सही डायरेक्शन में चैनलाइज कर देता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपको अब देखो studyiq इसमें कैसे हेल्प कर सकता है। First of all we have a P two I batch जिसकी new classes, fresh classes seventeenth January से स्टार्ट होने जा रही हैं। कब स्टार्ट होने जा रही हैं? It is going to start from seventeenth January. Seventeenth January को सुबह आठ बजे का ये बैच है, जब आप और हम एकदम फ्रेश माइंड के साथ, ठीक है, अभी सर्दियां हैं, मैं समझता हूँ उठने में दिक्कत आती है, बट ये सोचो ना मार्च भी तो आने वाला है, स्प्रिंग सीजन आने वाला है, तो एकदम फ्रेश माइंड के साथ हम सारे सिलेबस को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। So you will be given foundation course, right. तो आप एकदम बेसिक से, जहां पर एन सी ई आर टी भी आपकी कवर हो रही है और आपके बेसिक फाउंडेशनल कॉन्सेप्ट्स बनते जा रहे हैं, धीरे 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 हम ऊपर बिल्ड करते रहेंगे एंड स्टैंडर्ड बुक्स में भी जो मटेरियल है, कंटेंट है सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो कवर हो जाएगा। क्लास के बाद या क्लास के दौरान, जैसे मैं अपनी पी टू I classes में क्या करता हूँ कि आई इंट्रोड्यूस अ टॉपिक, उस टॉपिक में पहले आपके विचार पूछता हूँ कि हाँ भाई इसके बारे में किसी को क्या पता है, ठीक है, तो वो विचार नोट करने के बाद then I explain that topic. Topic complete करने के बाद I ask कि हाँ भाई किसी को कोई गिला शिकवा, कोई डाउट, राइट, वहां पर किसी को डाउट होता है तो वो पूछ लेते हैं, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड डाउट होता है तो मैं माइक ऑन करवा देता हूँ, उससे उनका रेजोल्यूशन निकल जाता है। जो नॉन सीरियस कैंडिडेट हैं, जो तंग करते हैं, उनको ऑब्वियसली थोड़ी फटकार लगती है ताकि वो बाकियों का टाइम ना वेस्ट करें, ठीक है। This is a very studyiq is very particular about these things. ज़्यादातर स्टूडेंट्स हमारे सीरियस हैं, लेकिन अगर कोई इक्का दुक्का स्टूडेंट ज़्यादा कोई बदमाशी करता है तो हम थोड़ा फटकार भी देते हैं ताकि जो दूसरे कैंडिडेट्स हैं उनका टाइम बर्बाद ना हो, ठीक है। तो we are very particular in that sense. तो इससे आपका पूरा बेस बिल्ड होना स्टार्ट हो जाता है, एक सब्जेक्ट फिर दूसरा फिर तीसरा, राइट। बहुत से इंस्टीट्यूट्स ना एक और क्या कहते हैं केओस मचाते हैं, खिचड़ी पका देते हैं, वो चार पांच सब्जेक्ट्स एक साथ शुरू कर देते हैं, चल सब कुछ रहा है, खत्म कुछ भी नहीं हुआ। ये क्या ये क्या की प्रिपरेशन है भाई? आप एक चीज करो, उसको अच्छे से कंप्लीट करो, क्लोजर दो, फिर अगली चीज पे चलो, ठीक है, और फिर लिंकेज बनाना सीखो। और ये जस्टिफिकेशन देना कि पांच छह चीजों को एक साथ शुरू करके हम जी इंटरलिंकेजेस बनाने की डेवलपमेंट कर रहे हैं, it is rubbish. ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। इतना वेल रेड हर कोई होता है कि अगर उसने एक चीज़ पहले अच्छे से कर ली, उसके बाद मान लो हिस्ट्री कर ली, फिर पॉलिटी की, तो चार्टर एक्ट हिस्ट्री में भी पढ़ा, चार्टर एक्ट या कॉन्स्टिट्यूशन बैकग्राउंड पॉलिटी में भी आई, वो लिंक कर लेगा और साथ साथ उसकी रिवीजन भी होती रहेगी, ठीक है। रादर देन के हफ्ते में पांच क्लासें लग रही हैं, ठीक है, पांच दिन और अलग अलग सब्जेक्ट्स, ठीक है, that's not done, ठीक है, उससे नुकसान ज़्यादा होगा, राइट। मेंटरशिप आपको मिलेगी, कोई भी डाउट अगर आपका है वीकली बेसिस पे जो भी हमने पढ़ा उसका एम सी क्यू का टेस्ट होगा, फिफ्टी एमसीक्यूज का। आपको डेली बेसिस पे करंट अफेयर की भी वीडियो क्लासेस और पी डी एफ मिलेगा, which will cover the current affairs from different sources, the Hindu, Indian Express, P I B, Live Mint, Down to Earth, ठीक है, बहुत सारे सोर्सेज से हम कवर करते हैं। तो अप्रॉक्सीमेटली एक घंटे की वीडियो अगर कोई देखना चाहता है या किसी के पास अगर टाइम नहीं भी है तो तब भी वो पीडीएफ्स को रेफर कर सकते हैं। तो करंट अफेयर सॉर्टेड है और उस करंट अफेयर के बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस इस टेस्ट में रहेंगे। डेली बेसिस पे एक आंसर हम आपको देंगे, उस आंसर को आपने लिखना है। यूजुअली क्लास में जो पढ़ाया जाता है उसी से रिलेटेड होता है and it can be it is evaluated by evaluators, तो फीडबैक भी मिलता है जिससे और इंप्रूवमेंट होती है आपकी।
ठीक है। तो फाउंडेशन में आपका पूरा ये चलेगा। प्रीलिम से पहले एक crash course without any extra charge ये आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, जिसमें आपका पूरा का पूरा सिलेबस जो है वो ब्रश अप होता है, keeping in mind the requirements of multiple choice questions. तो this is done. Test series इसी में इन्वॉल्व है। तो इसमें होता क्या है कि पचहत्तर प्लस डिसिप्लिन टेस्ट होते हैं, यानी कि पचास एमसीक्यूज वाले पचहत्तर के इर्द गिर्द टेस्ट होंगे। उसके बाद आपके सेक्शनल टेस्ट होंगे, ये अराउंड टेन टेस्ट सेक्शनल होंगे एंड फर्दर आपके फुल लेंथ टेस्ट होंगे, ठीक है। और इसमें सी सैट की भी वर्कशॉप्स हैं और सी सैट के भी फुल लेंथ टेस्ट इंक्लूडेड है, राइट। तो एस I P में क्रैश कोर्स में सब कुछ ही आपको मिल रहा है। Then if you clear prelims, तो मेंस में आपको एडवांटेज ये मिलती है that if you are a P two I student, तो दिल्ली एन सी आर में जो हमारा कैंपस है यहाँ पर हमारे साथ रहोगे, जो आपकी क्लासेस लगेंगी वो भी बिल्कुल आमने सामने बैठ कर लगेगी। हम तीन दिन, हफ्ते में तीन दिन सिलेबस को दोबारा रिवाइज करेंगे। रिविजन में हमारा ध्यान होगा आंसर राइटिंग की डिमांड की तरफ, ठीक है। दो दिन हम रिगरसली प्रैक्टिस करेंगे ताकि हमें वो स्टेमिना डेवलप हो जिससे हम आंसर्स को अच्छे से लिख सकें। और एक दिन हम करंट अफेयर्स की रिवीजन करेंगे जहां पे करंट में आई चीज़ों को आंसर में कैसे इनकॉर्पोरेट किया जा सकता है उसके बारे में हमें क्लैरिटी मिल जाए। So this we will do during mains advance course. तो जिनका तो प्री क्लियर है उनको हम एक माहौल देना चाहते हैं जिसमें वो एक सीरियस स्टडी कर सकें। So for them Delhi N C R में वो आ सकते हैं and this will be free of cost, ठीक है। आपका आने जाने खाने पीने ये सब खर्चा जो है studyiq बेयर करेगा, आपको सिर्फ पढ़ाई करनी है। इनकेस किसी रीजन से आपका प्री क्लियर नहीं हुआ या दिल्ली एन सी आर में नहीं आ सकते आप, तो ऑनलाइन मीडियम से आप हमारे साथ इंटरेक्ट करते रहेंगे, क्लासेस लगाते रहेंगे and you will complete your main syllabus as well. Objective यही है कि अगर मान लो किसी रीजन से इस साल प्री नहीं हुआ, जब भी आपका प्री क्लियर हो, मेंस की इतनी अच्छी तैयारी आपकी हो जाए कि आपका मेंस भी क्लियर हो, ठीक है। हमारा ऑब्जेक्टिव ये नहीं कि बस प्री तक किया, जो बाकी इंस्टीट्यूट्स करते हैं कि प्री तक कर दिया और बस अपने आप देख लो, नहीं, हम पूरी की पूरी तैयारी आपको सशक्त बनाएंगे, सेल्फ कैपेबल बनाएंगे कि मेंस के बारे में हर वो निटिग्रिटीज आपको पता हो जिससे अच्छी तैयारी की जा सकती है। इसी के बाद इंटरव्यू गाइडेंस भी है, जहां पर अनिल स्वरूप सर हमारे रिटायर्ड कोल सेक्रेटरी रह चुके हैं भारत के, और इन्होंने कोल डिपार्टमेंट को एक ऐसे समय पर संभाला था जब काफ़ी सारे स्कैम्स हो रहे थे और बहुत प्रॉब्लम्स थी इस डिपार्टमेंट में। He headed this department, he brought in various structural reforms and one of the personal favourite of honourable prime minister as well. तो इनका अपनी सर्विसेज में एक्सपीरियंस इतना अच्छा है और इतना यूनिक है कि इनके इनसे एक तो आप मोटिवेट होंगे to crack the exam and secondly his guidance will help you to put your best foot forward during the interview, right. तो इसका भी काफ़ी फायदा है, ठीक है। So if you are starting your preparation, this will be the trajectory for you and P two I will ensure that you get selected in your very first attempt. Now for those students who think कि ये तो सिर्फ दो हज़ार पच्चीस वालों के लिए है, हम तो दो हज़ार चौबीस में पेपर देना चाहते हैं, दोस्तों ये आपके लिए भी है। अब इसमें ऐसा है कि देखो फाउंडेशन मिलेगा तो सही, लेकिन आपको ज़रूरत नहीं है उसकी, और इस वक्त अगर फाउंडेशन कर रहे हो तो टाइम वेस्ट होगा। तो आपके पास एस I P plus दो हज़ार चौबीस का इसमें रहेगा।
ठीक है। S I P plus crash course है, तो दो हज़ार चौबीस को पूरा हम रिवाइज करेंगे जो भी आपने पढ़ा है from prelims point of view. Again pre के बाद आपको मेंस एडवांस कोर्स मिलेगा, इंटरव्यू गाइडेंस मिलेगी, मेंटरशिप मिलेगी, and this will help your final selection as well. बस फर्क इतना है कि क्योंकि you are giving twenty twenty four exam, so we believe that you are at a level जहाँ पे फाउंडेशन से स्टार्ट करने की जरूरत नहीं है, you just need a brushing up for prelims. और उसके बाद मेंस में हम दोबारा से रिविजिट करेंगे पूरा syllabus from mains point of view, उसमें फर्दर एडिशंस होंगी एंड इंटरव्यू में फर्दर आपकी पर्सनैलिटी की पॉलिशिंग होगी, राइट। एंड भगवान ना करे कोई दिक्कत आए, ठीक है, दो हज़ार चौबीस वालों को, लेकिन अगर आती है तो ऐसा नहीं है कि यहाँ तक ही साथ था, हम आपको दो हज़ार पच्चीस का क्रैश कोर्स भी देंगे। तो वहाँ से अगेन, राइट, दो हज़ार पच्चीस से अगेन फाउंडेशन तो देखो आपको ज़रूरत नहीं है क्योंकि कर चुके हो काफ़ी कुछ, तो यहाँ पे दोबारा दो हज़ार पच्चीस का क्रैश कोर्स मिल रहा है, वो आपने अगर क्लियर कर लिया प्रीलिम्स ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तो मेंस एडवांस कोर्स दोबारा मिलेगा, इंटरव्यू गाइडेंस भी दोबारा मिलेगी। तो दो साल की तैयारी में हमारा पूरा साथ आपके साथ रहेगा, ठीक है। And twenty twenty five students, this is for you as well, thirty months के लिए आपका और हमारा साथ भी पूरा जुड़ा रहेगा, ठीक है। सो डिस्क्रिप्शन या एप्लीकेशन पर जाकर थर्टी सेवन थाउजेंड के इस कोर्स को अगर आप C S live code use करोगे तो you can avail it in only rupees twenty four thousand. और इसमें खास बात यह है कि जनरली हमारे ऑप्शनल सब्जेक्ट के जो प्राइसेस हैं they are sixteen thousand rupees after using the code C S live. लेकिन अगर आप इसको एप्लीकेशन में पी टू आई के साथ ऐड करोगे तो सिर्फ साढ़े बारह हज़ार में आपको ऑप्शनल मिल जाएगा, ठीक है। तो यूज़ that combination का फ़ायदा। एंड जो पूरा सिलेबस है इस पी टू आई में, एज आप देख सकते हैं यहाँ पर, it will be completed by eighth January twenty twenty five, ठीक है। और जो एस I P students हैं जो दो हज़ार चौबीस को टारगेट कर रहे हैं, आपका सिलेबस तीस अप्रैल तक खत्म हो जाएगा ऑफ ट्वेंटी ट्वेंटी फोर। तो मई ट्वेंटी सिक्स को आपका एग्जाम है इन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, तो लगभग एक महीना आपके रिवीजन के लिए भी आपके पास है। And P two I student जो दो हज़ार पच्चीस वाले हैं वो देख लो, आपका जो फाउंडेशन फेज है वो सत्रह जनवरी दो हज़ार चौबीस जब ये बैच स्टार्ट हो रहा है, अठारह जनवरी दो हज़ार पच्चीस तक चलेगा, राइट। जो प्रीलिम्स फेज है आपका वो नाइनटीन्थ जनवरी से आपका एस I P start हो जाएगा अगले साल, और पंद्रह मई तक आपका पूरा का पूरा syllabus, M C Q practice, maps, schemes, budget, economic survey सब कुछ कवर हो जाएगा, ठीक है। एंड मेंस फेज फिर आफ्टर प्रीलिम्स स्टार्ट होगा, it will go on till your mains exam and interviews interview phase thereafter, ठीक है। तो हमारी पूरी कोशिश है कि पहली अटेम्प्ट में आपका ये एग्जाम क्लियर करवाएं। अब डिपेंड करता है कि आप में कितनी विलिंगनेस है to put your best efforts in this preparation. कोई भी डाउट हो, कोई भी अगर समस्या हो, कोई भी गिला शिकवा, राइट, तो आप मुझे सी एस लाइव ग्रुप पे ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर मेरा टेलीग्राम का पर्सनल हैंडल है, यहाँ पर do drop a message at the rate H E double L double O C H A N D A N, this is my personal handle, यहाँ पर भी आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। By scanning these Q R codes you can connect with me. And Instagram पे हेलो डॉट चंदन शर्मा, यहाँ पर भी मेरे साथ जुड़े रहिएगा। कई स्टूडेंट्स के साथ यहाँ पर भी मैं कॉल के साथ कॉल के माध्यम से कनेक्ट हो जाता हूँ। आज के लिए इतना ही दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि जो लोग प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हैं उनको कुछ इंपॉर्टेंट और interesting insights milli and they will make the right choices, right decisions and these decisions will be informed ones. आज की इस वीडियो का यही एक पर्पस था। तो wish you all the best and my prayers, best wishes कि आपकी पहली अटेम्प्ट में सिलेक्शन ज़रूर हो। Thank you so much.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।